नमस्कार, हनुमानगढ़ राजस्थान से मैं आनंद जैन आप सभी का ShreeDevi Classes YouTube channel पर स्वागत करता हूं, जहां हम विज्ञान और अभियांत्रिकी विषयों में विषय समझ को बेहतर बना के रुचियां बढ़ाने का एक प्रयास कर रहे हैं। आज हमारे विषय electrical estimation और Costing में जानते हैं विद्युत लागत या अनुमान लगाना क्या है और इस कार्य के electrical estimation के क्या उद्देश्य हैं। तो समझते हैं विद्युत संस्थापन कार्यों में लागत के अनुमान लगाने के बारे में। शुरू करते हैं। चाहे किसी भी प्रकार या आकार की परियोजना हो, ये कोई भवन या अन्य निर्माण कार्य हो सकता है या किसी स्थान पर विद्युत संस्थापनों को करने का कार्य हो सकता है, इन सभी में जो लागत का आंकलन है, Costing है, वो किसी भी परियोजना के प्रोजेक्ट के पूरा होने से पहले ही उसके लागत का अनुमान लगाने का तरीका है। हम किसी भी परियोजना में उसके पूरे होने से पहले ही जान लेते हैं कि उसमें कितना खर्चा आने वाला है और इस तरह के लागत अनुमान लगाने के कार्यों में हमें पहले estimation कार्य करना पड़ेगा, अनुमान करने का कार्य करना पड़ेगा और उस पूरे योजना में कितने प्रकार की सामग्रियां लगने वाली हैं उनके विशिष्ट विवरणों के साथ पहचान करनी होगी और पूरे योजना में ऐसे विभिन्न मदों के जो सामग्रियां हम इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी कितनी मात्राओं की हमें ज़रूरत होगी, उन मात्राओं का भी आंकलन किया जाता है। बाद में बाजार में सर्वेक्षण से सभी मदों की बाजार में क्या दर है और जिस दर पे वो हमें अपनी निर्माण स्थल पर उपलब्ध हो जाएंगी, उन दरों की जानकारी प्राप्त करने के बाद दरों को मद की संख्या से गुणा करके एक मद का खर्चा और फिर सभी मदों के कुल खर्चे को जोड़कर पूरी विद्युत स्थापना परियोजना की लागत को पता किया जा सकता है। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी विद्युत संस्थापन परियोजना में, electrical installation प्रोजेक्ट में सभी प्रकार की पदार्थ सामग्रियां और उन्हें स्थापना करने में सभी तरह के जो कार्य होंगे, जो मटेरियल और मैन पावर लगेगी, उन सब की जानकारियों के विवरण को इकट्ठा करके पूरी योजना की लागत का पता लगाना लागत आंकलन है। किसी भी परियोजना में लागत अनुमान का एक उद्देश्य है, परियोजना के जितने भी स्टेक होल्डर हैं, हितधारक हैं, उन्हें परियोजना संबंधी निर्णय लेने के लिए परियोजना की लागत से संबंधित जो सटीक जानकारी है वो प्राप्त रहे। इस हेतु हमें किसी भी कार्य के लिए estimation और Costing अनिवार्य है। किसी भी परियोजना में लागत के अनुमानों को ज्ञात करके हम वो बेहतरीन तरीके खोज सकते हैं जिनसे परियोजना के प्रबंधक परियोजना के खर्च को कम करने हेतु आवश्यक कदम उठा सकते हैं। आमतौर पे किसी भी परियोजना में लागत के अनुमान लगाने के लिए जरूरी है कि हमें उसी प्रकार की पुरानी परियोजना का पर्याप्त अनुभव हो और उन पूर्व अनुभवों को देखते हुए और जो दूसरी जानकारियां हमें प्राप्त हुई है उनके आधार पे वर्तमान परियोजनाओं के लिए अनुमान लगाए जा सकते हैं। किसी एक परियोजना में जो लागत का अनुमान लगाया जा रहा है वो कितना सटीक है, वो इस बात पर निर्भर करेगा कि उस परियोजना की जो जानकारियां हैं और जो विवरण है वो कितने बेहतर तरीके से इकट्ठे किए गए हैं और उनके विश्लेषण के लिए जो प्रोजेक्ट टीम है वो कितना समय और प्रयास एक अच्छी योजना बनाने और आकलन करने के लिए कर रही है। लोग अक्सर estimation, अनुमान और कोटेशन, जो किसी सामग्री या कार्य को करने के लिए दरों का प्रस्ताव या कोई उद्धरण हो सकता है, उनको एक जैसा समझ लेते हैं। estimation और कोट को गलती से एक समान मान लेते हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। एक कोटेशन या किसी सामग्री या कार्य का जो दर प्रस्ताव है वो वस्तुतः किसी ग्राहक को किसी उत्पादक या सेवा प्रदाता द्वारा सामग्री या सेवा प्रदान करने के एवज में भुगतान की जाने वाली सटीक कीमत को दर्शाता है। और अगर सेवा प्रदाता और ग्राहक दोनों में आपस में कोई कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, आपसी समझ बन जाती है, स्वीकृति हो जाती है, तो सेवा प्रदाता को उस कोटेशन के अंदर निर्धारित दरों पर उस कार्य को पूरा करने की कॉन्ट्रैक्चुअल संविधात्मक रूप से ठेकेदारी प्रथा के अनुसार बाध्यता हो जाती है। वहीं जो अनुमान है वो दो पक्षों के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट बनने या संवैधानिक रूप से बाध्यता बनने का कारण नहीं है, क्योंकि किसी कॉन्ट्रैक्ट, अनुबंध या ठेके के जो वास्तविक दरों का निर्धारण होता है वो कोटेशन पर आधारित होता है और वो दरें अनुमानित दरों से कुछ अलग हो सकती हैं। तो अनुमान कोटेशन को निरीक्षण करने में मददगारी तो हो सकता है, लेकिन अनुमानित राशि को ही अंतिम वास्तविक लागत राशि माना जावे ये ठीक नहीं है। किसी भी विद्युत कार्य का एक अच्छा अनुमान तैयार करने के लिए ये जो नीचे लिखी हुई ज़रूरतें हैं इन्हें पूरी होना अत्यंत आवश्यक है। हमें एक अच्छा अनुमान बनाने के लिए विद्युत कार्य का एक पूर्ण और पैमाने के अनुसार बना हुआ विस्तृत योजना विन्यास चित्र होना चाहिए, जिसमें लेआउट के रूप में सारे हमारे इलेक्ट्रिक इंस्टॉलेशन के जो मुख्य अवयव हैं, जैसे मुख्य स्विच गियर आइटम्स हैं, distribution बोर्ड की पोजीशंस हैं, वितरण बोर्ड की स्थितियां हैं और दूसरे स्विच बोर्ड और इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट की पोजीशनिंग है, वो सभी सही तरीके से अंकित होनी चाहिए। अगर विन्यास क्षेत्र में पैमाना भी सही तरीके से अंकित है तो हमें मापन में सटीकता आएगी। साथ ही साथ हमें विद्युत संस्थापना कार्य का जो वायरिंग डायग्राम है, स्कीमेटिक डायग्राम, वो उपलब्ध होना चाहिए। अलग-अलग स्थानों पर हमने क्या इलेक्ट्रिक installations करनी है उसकी पूरी तरह से इलेक्ट्रिकल शेड्यूल, विद्युत अनुसूची हमारे पास प्राप्त होनी चाहिए, ताकि हम किसी कक्ष विशेष में कितनी इलेक्ट्रिक installations हैं, किस तरह के विद्युत उपकरण हैं, कितने स्विच और दूसरी व्यवस्थाएं हैं, इनकी जानकारी कर सकें। साथ ही साथ हमें परियोजना के प्लान डायग्राम में कंड्यूट का लेआउट आदि भी उपलब्ध होना चाहिए, ताकि हमें विद्युत तारों के रास्तों और लंबाइयों के बारे में सही जानकारी प्राप्त हो सके। एक अच्छे और पूर्ण estimation के लिए जरूरी है कि उस विद्युत संस्थापना कार्य में हमें जो विद्युत सामग्रियां चाहिएंगी उन विद्युत सामग्रियों का एक विस्तृत तकनीकी विवरण उपलब्ध होना चाहिए ताकि सामग्री को हम कंप्लीट टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के साथ समझ सकें। सामग्रियों के साथ-साथ हमें किस तरह के कार्य करने हैं, वर्कमैनशिप Requirement क्या है, उनके बारे में भी सभी तरह की टेक्निकल डिटेल्स उपलब्ध होनी चाहिए। तो हम कार्य का विवरण और कार्य की सामग्रियों का विवरण करके पूरी परियोजना के दायरे को परिभाषित कर सकते हैं, उसमें किस गुणवत्ता की और कितनी मात्रा में सामग्रियां और दूसरे कार्य व्यवहार होने वो निर्धारित कर सकते हैं। जब हमने मैन और मटेरियल के बारे में जानकारियां प्राप्त कर ली है तो हमें दरें मालूम करने के लिए जो चालू वर्ष है उसके लिए जो दरों की मानक अनुसूची है, जो स्टैंडर्ड रेट शेड्यूल्स हैं, वो प्राप्त कर लेने चाहिए। और अगर परिस्थितियां और दूसरे कारणों से मानक रेट शेड्यूल में कुछ परिवर्तन करने होंगे तो उन परिवर्तनों का भी आकलन हमें कर लेना चाहिए और इसके आधार पे हम पूरी परियोजना में कुल लागत क्या होगी उसकी जानकारी निकाल सकते हैं। आज की इस लर्निंग वीडियो में हम एक electrical installation में जो estimation और Costing करते हैं, लागत का और अनुमान लगाने के कार्य करते हैं, उनसे हमें क्या प्राप्त होगा, उसके क्या उद्देश्य हैं, उन्हें समझना है। और किसी भी परियोजना में अनुमान और लागत के अनेक उद्देश्य हो सकते हैं। हम परियोजना के लिए कार्य स्वीकृतियां प्राप्त कर सकते हैं, कितने पदार्थ और कैसे पदार्थ लगेंगे, उनकी लागतें क्या है, श्रम की आवश्यकता क्या होगी, पूरी परियोजना में समय कितना लगेगा, परियोजना की लागत का आकलन कर सकते हैं और परियोजना को पूरा करने के लिए आपूर्तिकर्ता से टेंडर इनवाइट करने का भी कार्य कर सकते हैं। इन्हीं सभी को विस्तार से पढ़ते हैं आज। किसी भी परियोजना में estimation, अनुमान का जो मुख्य उद्देश्य है वो परियोजना को करने के लिए जो उच्च प्रशासनिक अधिकारी हैं उनकी मंजूरी प्राप्त करना है और उच्च प्रबंधन के द्वारा परियोजना पर आगे बढ़ने का जो सैद्धांतिक फैसला है वो किसी भी परियोजना के अनुमान पर ही आधारित होता है, क्योंकि हमें किसी भी प्रस्तावित विद्युत संस्थापना कार्य के लिए कितनी धनराशि की आवश्यकता होगी, उस धनराशि का निर्धारण एक अच्छा अनुमान कर सकता है। सभी सरकारी विभागों में और संगठित क्षेत्रों में सभी प्रकार की परियोजनाओं की, चाहे वो भवन निर्माण हो या कोई विद्युत संस्थापना का भी कार्य क्यों ना हो, उसकी प्रशासनिक स्वीकृति उच्च अधिकारियों से प्राप्त करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और ऐसी स्वीकृति तभी संभव होगी जब एक परियोजना का एक स्पष्ट अनुमान उच्च अधिकारियों के सामने प्रस्तुत किया जावे, क्योंकि उस अनुमान के आधार पे परियोजना में कितने धन की आवश्यकता होगी वो सामने आ जाएगा और उस धन की व्यवस्था किस तरह से होगी, धन का आवंटन परियोजना के लिए कैसे किया जाएगा, वो उच्च अधिकारी जब निर्णय कर लेंगे तत्पश्चात ही योजना को प्रशासनिक मंजूरी प्राप्त होगी और परियोजना पर आगे बढ़ने का निर्णय किया जाएगा। एक मोटे अनुमान से, रफ estimation से उच्च अधिकारियों द्वारा परियोजना को जब स्वीकृत कर दिया जाता है तो एक विस्तृत डिटेल estimation की प्लानिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमें उस विद्युत संस्थापना कार्य के लिए किन विद्युत सामग्रियों की, किन टेक्नोलॉजी की आवश्यकता है उसका चयन किया जाता है। और परियोजना का जो डिज़ाइन का विवरण है, जो हमारे पास वर्किंग ड्राइंग्स हैं, इक्विपमेंट्स और टेक्नोलॉजी की अवेलेबिलिटी है, उसके आधार पे उस पर्टिकुलर परियोजना के लिए हम सही प्रकार की सामग्री और उचित तकनीक का निर्धारण कर सकते हैं। विद्युत बाजार में अनेक प्रकार की विद्युत सामग्रियाँ उपलब्ध हैं जिनके गुण और दरों में भारी परास में चयन करने की सुविधाएँ उपलब्ध हैं। तो हमें अपने प्रोजेक्ट के लिए जो लागतें हमने निर्धारित की है उनके आधार पे सबसे बेहतरीन किन सामग्रियों का हमें चयन करना है, उन सामग्रियों का चयन उनकी लागत और गुणवत्ता के जो मानक है उनके आधार पे किया जाता है। और ये estimation का, अनुमान लगाने की क्रिया का सबसे अहम कार्य होता है। एक बार जब विद्युत संस्थापन कार्य के लिए सामग्री की स्पेसिफिकेशन को निर्धारित कर लिया गया है तो वो जो विद्युत योजना का जो परिपथ का वर्किंग ड्राइंग है जिसमें सभी तरह के कार्यों का विवरण है, उन विवरणों के आधार पे हमें किसी विशेष मद की विद्युत सामग्री कितनी संख्या में आवश्यक रहेगी उन सामग्री की मात्राओं का निर्धारण किया जाता है। साथ ही साथ ये भी देखा जाता है कि जिन सामग्रियों का और जिन मात्राओं का हमने चयन किया है वो क्या बाजार में सहज उपलब्ध है। अगर कोई सामग्री बाजार में सहज उपलब्ध है तब तो ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, लेकिन अगर कोई सामग्री जिस मात्रा में हमें चाहिए और जिस विशिष्टियों के साथ, जिन स्पेसिफिकेशन के साथ हमें चाहिए, वो हमें आदेश देने के बाद कुछ समय बाद ही आपूर्तिकर्ता प्रदान कर पाएगा, ऐसी अगर स्थितियां हैं तो हमें वो लीड टाइम, जिस समय में आदेश देने के बाद वस्तु उपलब्ध होगी, उसे भी निर्धारित करना जरूरी है, ताकि हम परियोजना के कार्यान्वयन के दौरान, निष्पादन के दौरान जब हमें वस्तुओं की आवश्यकता होगी उनसे पूर्व ही निर्धारित समय को देखते हुए क्रय आदेश जारी कर सकें, ताकि हमें समय पर सही सामग्री सही मात्रा में उपलब्ध हो जाए। एक विद्युत संस्थापन कार्य के आकलन करते समय एक बार जब सारी विद्युत सामग्रियों की विशिष्टियों के साथ मात्रा का चयन हो गया है तो कार्य में जो अलग-अलग चरण हैं उनको करने के लिए, संस्थापन कार्य के लिए जो विद्युत कामगारों की अलग-अलग श्रेणियां हैं, हमें डिजाइन और सुपरविजन के लिए इंजीनियरों की आवश्यकता होगी। कार्यों को करने के लिए हमें इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन की भी ज़रूरत होगी और इन लोगों को कार्य में सहायता देने के लिए हेल्पर भी चाहिएंगे। तो अलग-अलग श्रेणियों में किस समय हमें कितने कामगारों की आवश्यकता रहेगी उसका भी आंकलन किया जाता है और सभी श्रमिकों के कार्य दिवसों को और उनकी दैनिक दरों को जानते हुए पूरी परियोजना में श्रमिक कार्यों के लिए कुल लागत कितनी होगी उसका भी आंकलन कर लिया जाता है। विद्युत संस्थापन कार्य में विद्युत सामग्रियां और विद्युत कार्यों का पूरा ब्यौरा बनाने के बाद एक समरी रिपोर्ट बनाई जाती है, जिसमें विविध मदों में लगने वाली सामग्रियों की प्रकृति और मात्रा और साथ ही साथ सभी तरह के काम की मात्राओं के आधार पे पूरी विद्युत संस्थापना कार्य की संपूर्णता के लिए हमें कितनी समय अवधि लगेगी और कितनी धन की आवश्यकता होगी, इसका अनुमान भी लगाना बेहद जरूरी है। और किसी भी electrical installation वर्क में estimation का सबसे महत्वपूर्ण कार्य उस संस्थापन कार्य योजना के लिए पूरी विद्युत कार्य को योजनाबद्ध पूरा करने में कितना समय और कितना पैसा लगेगा उसका आकलन भी कर लेता है। किसी भी विद्युत संस्थापन परियोजना के प्रबंधन में भी अनुमान का बहुत महत्व है। अनुमान वस्तुतः परियोजना के शुरुआती योजना भाग का हिस्सा है और इसी अनुमान पर नजर रखते हुए जब कभी भी कोई विद्युत संस्थापन कार्य किया जाता है तो उसकी सभी आवश्यक सामग्री किस विशेषतियों की है, क्या मानदंड रखती है, कितनी मात्रा में चाहिए, किस समय चाहिए, क्या जनशक्ति हमें चाहिएगी, मैन पावर चाहिएगी और क्या दूसरे साधन चाहिएंगे, उन सबको व्यवस्थित और संगठित करने का कार्य किया जाता है ताकि परियोजना निर्धारित समय बजट सीमा के साथ जो निर्धारित की हुई गुणवत्ता के मापदंड है उनके अनुरूप आ जाए। एक योजना का शुरुआती निर्माण हुआ, बाद में उसका एग्जीक्यूशन निष्पादन का कार्य हुआ या कार्यान्वयन की क्रिया हुई और अंत में परियोजना का सफल समापन हो, इन सभी में परियोजना के शुरुआत में जो हमने अनुमान लगाए हैं उनका बहुत महत्व है। एक परियोजना के पूर्ण होने पर उसमें कितनी समय अवधि लगेगी, कितनी लागत लगेगी, ये सब अनुमान पर आधारित ही रहने चाहिए। अगर वो अनुमानित राशि से अधिक राशि लगती है या अनुमानित समय से ज़्यादा समय लगता है तो इसका मतलब है कि परियोजना का क्रियान्वयन करते समय सही तरीके से प्रबंधन नहीं किया गया है। न केवल समय सीमा और लागत को निर्धारित करने में अनुमान का इस्तेमाल किया जाता है, हम अनुमान की मदद से ही संस्थापन कार्य में जो सभी प्रकार की आवश्यक सामग्री लगी है उनकी गुणवत्ता और मात्रा को नियंत्रित करते हैं और इसी से पूरी परियोजना के गुणवत्ता का निर्धारण होता है। तो हम कह सकते हैं कि एक विद्युत संस्थापन कार्य के लिए सबसे किफ़ायती कार्यान्वयन, पूरी परियोजना सबसे कम लागत, सबसे कम समय में और सबसे बेहतरीन गुणवत्ता से किस प्रकार संपन्न होगी, इसका सही सुझाव और सही प्रक्रिया अनुमान से ही प्राप्त होती है। किसी भी परियोजना के संचालन के दौरान उसमें जो अंतिम लागत की गणना है वो अनुमान का एक मुख्य उद्देश्य है। परियोजना में estimation करते समय हम क्या सामग्री और मैन पावर लगेगी उसकी मात्रा को निकालते हैं, वो किस दरों पे हमें परियोजना के लिए उपलब्ध होंगी उनकी जानकारियाँ जुटाते हैं और मात्रा और दरों के गुणा से किसी भी मद में लगने वाली कुल राशि की जो जानकारी मिलती है, सभी मदों में लगने वाली राशि को जोड़ के हम सामग्री और कार्यों के लिए समस्त खर्चों को ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ इन खर्चों पे कुछ अन्य लागतें भी जोड़नी होती है, तभी हमें परियोजना की अंतिम लागत की गणना प्राप्त हो सकेगी। परियोजना को निरीक्षण करने के लिए हमें निरीक्षक रखने पड़ते हैं, सुपरवाइजर का खर्चा करना होता है। कुछ ऐसे अतिभार ओवरहेड एक्सपेंसेस होते हैं जो सीधे प्रत्यक्ष परियोजना के कार्यों से तो नहीं जुड़े हुए हैं, लेकिन परियोजना के सफल संचालन के लिए उनका होना भी जरूरी है। सामग्री को परियोजना के स्थल पर लाने ले जाने के लिए भी हमें कुछ अतिरिक्त खर्चे करने होते हैं, जिन्हें हम परिवहन के खर्चे कहते हैं। कुछ ऐसी आपातकालीन अचानक अकस्मात जिन्हें हमने पहले से अंदाज नहीं लगाए, ऐसे खर्चे भी किसी भी परियोजना के अंश हो सकते हैं। तो इन सब खर्चों को जो ओवरहेड है, सुपरविजन है, कंटीजेंसी है, इन्हें जोड़कर हम परियोजना की अंतिम कुल लागत का अनुमान लगा सकते हैं। किसी भी परियोजना में अंतिम लागत पर नियंत्रण estimation और Costing का एक मुख्य उद्देश्य है। और एक बार जब हमें किसी भी परियोजना की अंतिम लागत का अनुमान लग गया है, मोटा अंदाज हमारे पास है, तो हमें यह निर्णय करने में सहायता मिलेगी कि हम उस परियोजना को जो धनराशि हमारे संगठन या इकाई के पास उपलब्ध है उस धनराशि के सहारे अपनी कार्य योजना में शामिल करें या नहीं करें। किसी भी परियोजना की जो व्यवहार्यता है उस पर लगाया गया धनराशि क्या उपयोगिता साबित करेगी, वो अंतिम लागत गणना से ही समझ में आता है। विद्युत संस्थापन कार्य की गुणवत्ता का नियंत्रण भी हम आंकलन के आधार पर कर सकते हैं। आंकलन में हमने परियोजना में इस्तेमाल होने वाली सामग्रियों के विस्तृत तकनीकी विवरण बनाए हुए होते हैं, स्पेसिफिकेशंस बनाए हुए होते हैं। कार्य के दौरान किस तरह से संस्थापन करना है उसके बारे में भी प्रक्रियागत तकनीकी रूप से सारी विस्तार से जानकारी अनुमान में दी गई होती है। तो एक परियोजना के एग्जीक्यूशन, कार्यान्वयन या निष्पादन कार्य के लिए जो हमारे सुपरवाइजर स्टाफ है और ठेकेदार की टीम है जो परियोजना का निष्पादन देख रही है, उन सभी के लिए एक मार्गदर्शक का काम योजना के शुरू में बनाए गए एस्टीमेट अनुमान करेंगे और उसी के अनुरूप जब हम सामग्री और वर्कमैनशिप का निर्धारण की सुपालना करेंगे तो निश्चित रूप से संस्थापन कार्य में गुणवत्ता भी प्राप्त हो जाएगी। परियोजना में लागत अनुमान का एक उद्देश्य परियोजना में लगने वाले निवेश को सही ठहराने के लिए भी है। जैसे हमने पहले बताया था, अनुमानों का उपयोग करके हम किसी भी परियोजना की कुल लागत का पता लगा सकते हैं। अनुमान में ही हमें विद्युत संस्थापन कार्य योजना से क्या लाभ प्राप्त होंगे उनकी भी जानकारी प्राप्त हो जाएगी और हम लागत और लाभ के अनुपात की गणना कर सकते हैं और किसी भी परियोजना के निवेश में फायदा है या नहीं ये समझ भी बनाई जा सकती है। सभी संगठनों के लिए किसी परियोजना का लागत आंकलन और अनुमान लगाने का जो मुख्य उद्देश्य है वो परियोजना के क्रियान्वयन के लिए निविदा या कोटेशन को आमंत्रित करना है। किसी भी परियोजना में क्या सामग्री और किस तरह की कार्य व्यवस्थाएं रहेगी उसका संपूर्ण विवरण गुणवत्ता और मात्रा का अनुमान में प्राप्त हो जाता है। और एक बार अनुमान बनने के बाद हम परियोजना को क्रियान्वयन करने के लिए सामग्री की आपूर्ति और अन्य संस्थापन कार्य करने के लिए ठेकेदारों से निविदा या भाव दरें कोटेशन आमंत्रित कर सकते हैं। जो ठेकेदार हमें कोटेशन में दरें देगा उन दरों का अनुमान में जो दरें दी हुई है उनके साथ तुलना की जा सकती है। ठेकेदार के प्रस्ताव और हमारे अनुमान में दिए गए मानदंडों की आपस में तुलना करके गुणवत्ता और दरों के आधार पे हम सामान की आपूर्ति और कार्य मदों के ठेके उचित प्रकार से आवंटित कर सकते हैं और इस तुलना कार्य में परियोजना का अनुमान महत्वपूर्ण हो जाता है। कभी-कभी कुछ आपातकालीन सामग्रियों के भुगतान के बिल तैयार करने में भी हम अनुमानों का उपयोग किया करते हैं। तो अनुमान किसी भी परियोजना को कॉन्ट्रैक्ट के आधार पे ठेकेदारी से कराने के लिए भी बेहद जरूरी है, क्योंकि अनुमान के आधार पे ही निविदा या कोटेशन आमंत्रित किए जाते हैं। कई बार हम estimation अनुमान का इस्तेमाल पहले से बनाई गई विद्युत संस्थापन का मूल्यांकन करने के लिए भी करते हैं। कोई पहले से विद्युत संस्थापन में कितने तरह के पदार्थ कैसे कार्य किए गए हैं, उनकी कुल लागत क्या है, उस लागत का मूल्यांकन करने के लिए भी estimation का इस्तेमाल किया जाता है। Estimation के इन सभी उद्देश्यों के अलावा जो अनुमान का हमारा डॉक्यूमेंट है, इसका प्रयोग हम आगे आने वाली परियोजनाओं के सफल क्रियान्वयन में भी लेते हैं। तो हमारे लिए अनुमान एक फ्यूचर रेफरेंस के लिए भी इस्तेमाल होने वाले डॉक्यूमेंट के जैसे उपयोगी हैं। आज की इस खूबसूरत लर्निंग वीडियो में आपने विद्युत संस्थापन कार्य में लागत का अनुमान किस तरह से लगाया जाता है, estimation प्रोसेस क्या है उसको समझा है और estimation के सभी उद्देश्यों को भी जाना है। हमारी इसी श्रृंखला की दूसरी लर्निंग वीडियो भी इतनी ही उपयोगी हैं, जिनकी मदद से आपकी विषय समझ भी बेहतर होगी और परीक्षाओं के अंकों में भी सुधार होगा। आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें। Have nice time, happy learning, thank you very much.